दोस्तों बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, सीटेट दिसंबर 2022 का जो है रिजल्ट जारी हो चुका है। आप अपना जो है मार्कशीट जो है डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे आपको जो है देखना है अपना रिजल्ट, हम आपको इस वीडियो में एक लाइव जो है चेक करके बताएंगे, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस मेरे सामने जो है एक कैंडिडेट्स का जो है मैंने यहाँ पे रिजल्ट जांच किया हुआ है, जिसमें इनका जो है पेपर वन में जो है इनका जो है 107 नंबर मिला हुआ है, यानी 71.33 जो है यहाँ पे इनका जो है देख सकते हैं टोटल यहाँ पे जो है परसेंटेज है। और पेपर टू में इनका जो है 93 जो है नंबर मिला हुआ, जो कि 62.00 इनका जो है यहाँ पे स्कोर गेन हुआ है, जो कि ये पास आउट है। तो जानेंगे कैसे आपको जो है यहाँ पे अपना जो है रिजल्ट को देखना है, कौन से लिंक से आपको जो है देखना है। देखिए फ्रेंड्स, दो वेबसाइट है, आपको जो है दो वेबसाइट से देख सकते हैं, बहुत ही आसान है। एक पहला वेबसाइट है C T E T dot N I C dot in, जहां पे आप आएंगे ना तो यहाँ लेटेस्ट न्यूज वाले सेक्शन में यहाँ देखिए ऊपर में सीटेट दिसंबर 2022 रिजल्ट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप जो है स्क्रॉल डाउन करेंगे ना तो यहाँ पे आपको देखिए इस तरह से जो है ये आ रहा है शब्द, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखिए आज ही के डेट में जो है ये जारी हुआ, अभी अभी जारी हुआ। यहाँ पे आपको सीटेट रिजल्ट यहाँ पे आपको मिलेगा। आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको बोलेगा कि आपको रीडायरेक्ट किया जाता है दूसरे वेबसाइट पे, आपको ओके करना है। ओके करते ही यहाँ पे आपको बोल रहा है कि इंटर योर रोल नंबर, तो आप अपना यहाँ पे रोल नंबर लिखेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। दूसरा ऑप्शन क्या है फ्रेंड्स, तो आपको आना होगा D S helping forever dot com की वेबसाइट पे और यहाँ पे आपको जो है एक लिंक मिलेगा लाइव अपडेट में सीटेट दिसंबर 2022 रिजल्ट। आप इस पे क्लिक करेंगे तो एक पोस्ट खुलेगा, उस पोस्ट के अंदर जो है आपको रिजल्ट चेक करने का लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली इस पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे रोल नंबर आपको क्या करना है, एंटर करना है, एंटर करके सबमिट करना है। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है रोल नंबर को एंटर कर लिया, करते हैं सबमिट। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से जो है लाइव मैं आपको दिखा रहा हूं एक कैंडिडेट्स का जो है यहाँ पे रिजल्ट, जो कि आप यहाँ पे जो है देख सकते हैं सब्जेक्ट वाइज कितना आपको किस सब्जेक्ट में नंबर मिला। देखिए यहाँ पे जो है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडोलॉजी में इनको जो है 30 में 29 नंबर मिला हुआ है, मैथमेटिक्स में 21 नंबर मिला हुआ है, इन्वायरमेंटल स्टडीज में 19 नंबर, लैंग्वेज वन में 17 नंबर और लैंग्वेज टू में जो है 21 नंबर मिला है। और सभी सब्जेक्ट जो है इनके 30-30 नंबर के हैं, तो 150 में इनको जो है 107 नंबर यहाँ पे मिला हुआ है और यहाँ पे जो है इनका स्कोर दिखा रहा है, जो कि आप देख सकते हैं। इसके बाद से इनका जो पेपर टू है, वहां पे पेपर टू में देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आपका पेपर टू जो है कितने जो है विषय में आपको कितना मतलब मिला हुआ है, ये भी यहाँ पे दिखाया गया है। इनका यहाँ पे भी इनका टोटल दिखा रहा है और परसेंटेज भी यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे और भी काफी सारे इंफॉर्मेशन दिए हुए जो कि candidates scoring 60% and above marks will be consider as a CTET qualify, मतलब जो बंदा 60% या उससे अबव जो है क्वालिफाई मतलब मार्क्स लाया हुआ है वो जो है सीटेट वहां पे कंसीडर मतलब क्वालिफाई कंसीडर यहाँ पे किया जाएगा, मतलब जो है वो सीटेट क्वालिफाई है और वो जो है यहाँ पे आगे जो भी वैकेंसी आएगी टीचर की या किसी भी पद पे वैकेंसी आएगी सीटेट वो जो है कहीं भी अपना सर्टिफिकेट को लगा सकता है। तो ये फ्रेंड्स जो है देख सकते हैं अपडेट थी जो कि मैंने आपको दिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको डिस्कस करेंगे कि ये ओरिजिनल मार्कशीट जो है डिजी लॉकर से कैसे डाउनलोड करना है। कुछ ही दिन बाद ये आपको डिजी लॉकर पर मिल जाएगा, जिसको आप जो है एक अच्छे से जिसपे मोहर, बारकोड सब चीज रहता है। हालांकि फिलहाल आप इसे प्रिंट यहां से निकाल के हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित जरूर रख लेंगे, फिलहाल ये काम करेगा। लेकिन अगर आपको ओरिजिनल चाहिए, ओरिजिनल जो डिजी लॉकर से प्राप्त होता है वो आप कैसे डाउनलोड करेंगे उसका मैं अलग से वीडियो लेकर आ जाऊंगा। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताते हैं तो मैं लेकर आऊंगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।